Hello guys, CB shine 125 में चेन स्पॉकेट नया वाला डालेंगे दोस्तों। चलने लग था फिर भी साउंड आ रहा था दोस्तों चेन का, उसी के लिए बदल दे रहे हैं दोस्तों। होंडा में ज़्यादा बीमारी बोलने से पॉकेट का आता है और ऐसा तो कुछ नहीं है। फटाफट से दिखा रहे हैं दोस्तों। अभी पुराना वाला स्पॉकेट खोलेंगे यानी निकालेंगे, नया वाला फिटिंग करेंगे। 14 नंबर रिंग पना में खुल जाता है दोस्तों इस पॉकेट या गोटी पना में, जो अच्छा लगे उसमें। डायमंड का डालेंगे दोस्तों, पार्टी लेके आया था तो original ही सही है। अभी नया वाला फिटिंग करेंगे दोस्तों। देखिए दोनों को मिला के दिखाते हैं। ज़्यादा भी खाया नहीं था दोस्तों, फिर भी बदल देना पड़ा। इसमें साउंड आ रहा था इस पॉकेट से। फटाफट से टाइट करते हैं। और प्लीज़ नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब दोस्तों। जब भी टाइट करें दोस्तों फुल टाइट होना चाहिए, A1 पर ढीला होना नहीं चाहिए। लूज रहने के बाद साउंड आ जाता है दोस्तों पीछे से। अभी चक्का फिटिंग करेंगे दोस्तों संगे संग।
कपलिंग रबड़ अच्छा से बैठाएंगे दोस्तों। कपलिंग रबड़ टूटा हुआ है तो नया वाला डालना ज़रूरी है, खाया हुआ भी तो नया वाला, अब ठीक है तो उसी को डाल दीजिए। तो इस पॉकेट में चाल आ जाता है दोस्तों, जब पिकअप लेने के टाइम में एक तो प्ले आ जाता है। एक ही एक्सेल में सब टाइट हो जा रहा है दोस्तों। इस पॉकेट एलोइल सब, बाकी में हाफ एक्सेल ये सब रहता है दोस्तों, इसमें है नहीं। होंडा का लगभग चक्का फिटिंग हो चुका है। डिस्टेंस बोल्ट दोस्तों, डिस्टेंस बोल्ट फुल टाइट होना चाहिए दोस्तों, नहीं तो टूटने का भी चांस रहता है। जब ब्रेक मारते हैं तो निकल जाता है, या खुल जाने के बाद पूरा ब्रेक लीवर ब्रेक रॉड सब टूट जाता है दोस्तों। जब भी टाइट करें अच्छा से टाइट करें, एक ठो भी मिस होना नहीं चाहिए। चाबी नट ढीला करना चाहिए आगे, लेकिन अभी कर रहे हैं दोस्तों। चक्का फिटिंग करने के बाद चक्का आगे जाएगा दोस्तों, आगे स्पॉकेट फिटिंग कर रहे हैं और टाइट करें गियर एक ठो डाल के अच्छा से।
आगे का स्पॉकेट भी टाइट करें तो फुल टाइट होना चाहिए दोस्तों। अभी नया चेन डालेंगे इसमें, यही लास्ट एक ठो कम बचा है। चेन अच्छे से बैठ गया दोस्तों, और चेन ना छोटा हुआ ना बड़ा, A1 हुआ है चेन। जब भी लॉक फिटिंग करें थोड़ा सा टच कर दीजिए दोस्तों, अच्छा से लॉक बैठ जाएगा। अभी चेन एडजस्ट करेंगे दोस्तों, जितना लेवल उतना ही दोनों तरफ सही से मिलाइए दोस्तों, एक भी ज़्यादा एक भी कम नहीं होना चाहिए, अच्छा से मिलाइए, चेन सही चलेगा उसके हिसाब से। लेकिन पॉइंट सेम होना चाहिए दोनों साइड का, एक ही पॉइंट होना चाहिए दोस्तों। और चेन में थोड़ा क्या करते हैं चेन में वो बाद में दोस्तों, अभी तो नया डाल दिए, कुछ दिन 3-4 दिन के बाद मोबिल डाल देते हैं।
लूज हो जाता है दोस्तों।
मोबिल नहीं डालना चाहिए दोस्तों, अभी से ग्रीस थोड़ा दे देने के बाद नया में क्या रहता है कि लूबी थोड़ा हल्का हल्का रहता है दोस्तों, ग्रीस थोड़ा दे देने के बाद बिंदास। देखिए दोस्तों A1 हो चुका है सेटिंग और अच्छे से हो चुका है। अभी इसमें देखिए क्या करते हैं। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ क्या बोलें, देख तो रहे हैं, और नए हो तो फिर भी सब्सक्राइब।
अभी दोस्तों A1 हो चुका है। हल्का हल्का थोड़ा ग्रीस इसमें देंगे दोस्तों। लुबी दिए रहता है जो हल्का हल्का रहता है दोस्तों, कोई भूल जाता है तो पूरा सूखा में चला देते हैं तो और इस पॉकेट को भी दिक्कत पड़ जाता है, चैन को भी दिक्कत पड़ जाता है दोस्तों। लेकिन ग्रीस थोड़ा दे देने के बाद A1 हो जाता है। देखिए दोस्तों हो चुका है। अभी इसका आगे वाला कवर डालेंगे, अच्छा से बैठाएंगे। लगभग कंप्लीट हो चुका है। और इसमें एक ही टू चेन कवर था दोस्तों, ऊपर वाला नीचे वाला टूटा हुआ था वो निकाल दिए हैं। एक ही टू चेन कवर था इसमें, तो एक ही टू डालेंगे इसमें। दोस्तों हो चुका है कंप्लीट। जब भी चेन सेटिंग करें दोस्तों उसका कड़ी हिसाब से उसमें रहता है, दोनों तरफ सही होना चाहिए।